55 गंटे मुझे ED में वहाँ पर बठाया मगर मैं एक बात समझाना चाहता हूँ नरेंद्र मोदी जी को मैं आपकी ED से नहीं ड़ता हूँ, मुझे कोई फर्ट निपड़ता आप 55 गंटे करो, 100 गंटे करो, 200 गंटे करो, 500 गंटे करो, 5 साल करो कोई फरक नहीं पड़ता मुझे भाई और बेहनों हिंदुस्तान ने ऐसी महंगाई कभी नहीं देखी नरेंद्र मोधी जी कहते थे 70 साल में क्या किया कॉंग्रेस पार्टी ने 70 साल में कॉंग्रेस पार्टी ने इतनी महंगाई हिंदुस्तान को नहीं दिखा थे बीजेपी और आरेसेस के नेता देश को बाठते हैं और जान मूच कर जान मूच कर देश में भाये पैदा करते हैं लोगों को डराते हैं और नफरत पैदा करते हैं देश की हालत आपको दिख रही है देश में देश में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है आप से नहीं चुपाया जा सकता है नफरत किसको होती है बाईयों और बेहनों नफरत डर का एक रूप है जिसको डर होता है उसी के दिल में नफरत पैदा होती है जो डरता नहीं है जो डरता नहीं है जिसको डर नहीं होता है उसके दिल में नफरत पैदा नहीं होती है तो बाईयों और बेहनों जब हम कहते हैं हिंदुस्तान में नफरत बढ़ रही है उसी बात को दूसरे तरीके से कहना कि हिंदुस्तान में डर बढ़ता जा रहा है किस चीज का डर? भविश्य का डर, महंगाई का डर, बेरोजगारी का डर ये बढ़ता जा रहा है और इसके कारण हिंदुस्तान में नफरत बढ़ती जा रही है और नफरत से क्या होता है? नफरत से लोग बढ़ते हैं, देश बढ़ता है और देश कमजोर होता है बीजेपी और आरेसस के नेता देश को बाढ़ते हैं और जान मूच कर जान मूच कर देश में भाई पैदा करते हैं लोगों को डराते हैं और नफरत पैदा करते हैं अब सवाल उठता है ये किस के लिए करते हैं और क्यूं करते हैं फाइदा इस डर का इस नफरत का फाइदा किसको मिल रहा है बाई और बेनों क्या इस डर का फाइदा नफरत का फाइदा हिंदुस्तान के गरीब आदमी को मिल रहा है पिछले हाट सालों में आप मुझे बता दीजिए हिंदुस्तान के गरीब आदमी को, किसान को, मजदूर को छोटे दुकानदार को नरेंद्र मोधी जीर की सरकार ने क्या फाइदा दिया पूरा का पूरा फाइदा दर और नफरत का फाइदा हिंदुस्तान के दो उद्योग पती उठा रहे है आप बापकी उद्योग पतीों से भी पूछ लो वो भी आपको बताएंगे कि पिछले आठ साल में हमारा कोई फाइदा नहीं हुआ सिरफ दो भी अक्तियों का फाइदा हुआ है और देखने को मिल रहा है चाहे एरपोर्ट हो, चाहे पोर्ट हो, सडके हो सब कुछ सेलफोन तेल सब कुछ इनी दो व्यक्तियों के हाथ में जा रहा है मीडिया देश को डराती है नफरत पैदा होता है और पिर पूरा पूरा फाइदा बीजेपी दो लोगों को दे रही है अब देखिए नरेंद्र मोधी जी ने नोट बंदी की नोट बंदी से गरीबों का फाइदा हुआ गरीबों के जेब से पैसा निकाला गरीबों को कहा काले धन के किलाब लड़ाई है और पिर कुछी महीनों बाद आपने देखा कि जो आपके जेब में से पैसा निकाला गया था लाकों करोर रुपे देश के सबसे बड़े उद्योग पतियों का कर्जा माफ किया गया किसान का कर्जा माफ नहीं करेंगे किसान के खिलाफ तीन काले कानून लाएंगे कहेंगे कि ये कानून किसानों के फाइदे के लिए है अगर किसानों के फाइदे के लिए है तो पर पूरे देश में किसान क्यूं खड़ा है सरकों पे क्यूं उत्रा है और आपके खिलाफ क्यों खड़ा है ये तीन कानून किसानों के लिए नहीं थे ये तीन कानून उन्हीं दो उद्योग पतियों के लिए थे और हिंदुस्तान के किसान को ये बात एक दम समझ आ गई इसलिए हिंदुस्तान का कानून हिंदुस्तान का किसान सड़क पे आके खड़ा हो गया और उसने नरेंद्र Mosty जी को अपनी शक्ती दिखा दी और जब नरेंद्र Mosty को पता लगा कि हिंदूस्तान के किसान की शक्ती मेरे खिलाफ खड़ी है तो नरेंद्र Mosty जी ने वही कानून रद कर दिये यही बात GST के साथ हुई Congress Party एक दूसरी GST लाना चाहती थी BJP ने GST को बदला पाँच अलग अलग टैक्स और जबरदस चोट जो चोटे दुकानदार है Small और Medium साइज बिजनेस वाले हैं मजदूर हैं किसान हैं उन पर चोट मरी और आज हालत क्या है और यहाँ स्टेज से बोलना यह बोलना मुझे अच्छा नहीं लग रहा है मगर आज हिंदुस्तान की हालत यह है कि अगर देश चाहता भी है तो देश अपने युवाव को रोजगार नहीं दे पाएगा क्यों बाइयों और बहनों देश को रोजगार ये दो उद्योग पती नहीं देते हैं देश को रोजगार स्मॉल और मीडियम बिजनस वाले देते हैं देश को रोजगार किसान देते हैं और इन लोगों की रीड की हड़ी नरेंद्र मोदी जी ने तोड़ दी है तोड़ दी है तो आज जो इस देश को रोजगार दे सकते थे वो इस देश को रोज़गार नहीं दे सकते हैं और बेरोज़गारी जो आज आपको बेरोज़गारी दिख रही है वो आने वाले समय में और भी बढ़ेगी एक तरफ आपको बेरोज़गारी की चोट लग रही है और दूसरी तरफ महंगाई मेरे पास आकड़े है 2014 में LPG का सिलिंडर 410 रुपे का था आज 1050 रुपे का है पेट्रोल 70 रुपे लीटर आज तक्रीबन 100 रुपे लीटर डीजल 55 रुपे लीटर आज 90 रुपे लीटर सरसों का तेल 90 रुपे लीटर आज 200 रुपे लीटर दूद 32 रुपे लीटर, आज 60 रुपे लीटर आटा 22 रुपे लीटर तो एक तरफ आपको बेरोजगारी से चोट लग रही है और दूसरी तरफ जबरदस्त महंगाई बाईयों और बेहनों, हिंदुस्तान ने ऐसी महंगाई कभी नहीं देखी नरेंद्र मोदी जी कहते थे, 70 साल में क्या किया कॉंग्रेस पार्टी ने 70 साल में कॉंग्रेस पार्टी ने इतनी महंगाई हिंदुस्तान को नहीं दिखाई तो हिंदुस्तान हिंदुस्तान का आम नागरिक बहुत मुश्किल में है बहुत दर्द सहरा है और जब विपक्ष जब विपक्ष इन बातों को पार्लमेंट में उठाना चाहती है तो नरेंद्र मोदी जी और उनकी सरकार विपक्ष को पार्लमेंट में बोलने नहीं देती है चाहे किसानों का मुद्धा हो चाहे चाहे चाहेना का आक्रमन जो हुआ है उसकी बात करना चाहें बेरोजगारी की बात करना चाहें महंगाई की बात करना चाहें हम नहीं कर सकते पार्लिमंट में नहीं कर सकते और आप देखिए यहां हमारे मीडिया के मित्र है इनका काम जो जनता के मुद्दे हैं उनको उठाने का होता है मगर यह भी अपना काम नहीं करते हैं 24 गंटा यह कैसे करेंगे यह मीडिया उन्हीं दो उद्योग पतियों का मीडिया है पूरा का पूरा मीडिया उन्हीं दो उद्योग पतियों के हाथ में है तो सच्चाई कैसे दिखेगी सच्चाई कैसे सुनाई देगी और जनता को जन्ता को सब मालुम है जन्ता घर में टीवी ओन करती है और जन्ता जानती है कि टीवी किसका है और टीवी किसके लिए काम कर रहा है टीवी दो उद्योग पतियों का है अकबार दो उद्योग पतियों के है और ये दो उद्योग पति नरेंद्र मोदीज के लिए 24 गंटा काम करते हैं और नरेंद्र मोदीजी इनके लिए 24 गंटा काम करते हैं देश में बेरोजगारी देश में महंगाई और देश का पूरा का पूरा धन दो उद्योग पतियों के हाथ में एक तरफ मीडिया का कंट्रोल दूसरे तरफ प्रधान मंट्री पे कंट्रोल अभी किसी ने कहा नरेंद्र मौधी जी प्रधान मंट्री है मगर मैं आपको एक गारंटी दे सकता हूँ नरेंद्र मोदी जी प्रधान मंत्री है मगर उन दो उद्योग पत्यों के समर्थन के बिना नरेंद्र मोदी प्रधान मंत्री नहीं हो सकते मीडिया के समर्थन के बिना बिना नरेंद्र मोदी प्रधान मंत्री नहीं हो सकते और जो हिंदुस्तान के इंस्टिटूशन्स हैं, चाहे मीडिया हो, प्रेस हो, चाहे हमारी जुडिश्री हो, चाहे हमारा एलेक्शन कमिश्ण हो, उन सब पर दबाव है, उन सब पर सरकार आक्रमन कर रही है, तो यात्रा की क्या जरूरत है, यात्रा की ये जरूरत है, कि विपक्ष के सामने और कोई रास्ता ही नहीं है, हमें सीधा जन्ता के बीच में जाना पड़ेगा, मीडिया हमारा नहीं, सांसत में हम भोल नहीं सकते, तो आप कॉंग्रेस पार्टी और बापी विपक्ष के पास सिरफ एक रास्ता है, जन्ता के बीच में जाकर उनको देश की सच्चाई बताना, जो भी नरेंद्र मोधी जी के खिलाब काम करना चाहता है, चाहे कोई भी हो, विपक्ष की पार्टी हो, एक्टिविस्ट हो, एंजियों का कोई व्यक्ति हो, उस पर पूरा पूरा जबरदस्त आकरमन होता है, ED, CBI, Income Tax, यह सब के सब लगा दिये जाते हैं, 55 गंटे, 55 गंटे मुझे ED में वहाँ पे बठाया, बगर मैं एक बात समझाना चाहता हूँ नरेंद्र मोधी जी को, मैं आपकी ED से नहीं ड़ता हूँ, मुझे कोई फर्ट निपढ़ता, आप 55 गंटे करो, 100 गंटे करो, 200 गंटे करो, 500 गंटे करो, 5 साल करो, कोई फर्ट निपढ़ता मुझे, यह हमारा जो समविधान है, जो इस देश की आत्मा है, आज इसकी रक्षा करना, आज इसको बचाने का काम, हर हिंदुस्तानी नाग्रे को करना पड़ेगा, क्यूंकि अगर हमने यह नहीं किया, अगर हम आज नहीं खड़े हुए, तो फिर यह देश नहीं बचेगा, क्यूंकि यह देश समविधान है, यह देश इस देश की जंता की आवाज है, यह देश इस देश की जंता के भवश्य है, यह देश दो उद्योग पतियों का नहीं है, ये देश हिंदुस्तान के गरीब लोगों का है और आज दो हिंदुस्तान बन गए है एक मजदूरों का गरीबों का किसानों का बेरोज़गार युवाओं का उस देश में कोई सपना नहीं देखा जा सकता उस देश में अगर आप रोज़गार चाहते हो नहीं मिल सकता अगर आप अपने बच्चों को कॉलेज युनिवर्सिटी में भेजना चाहते हो आप नहीं कर सकते हो उस देश में आपको अपना खून पसीना देना पड़ेगा और खून पसीना देने के बाद आपको कोई फाइदा नहीं मिलेगा और दूसरा देश इसी हिंदुस्तान के अंदर दो तीन दस पंद्रा हुद्योग पतियों का अरब पतियों का उसमें आप जो भी सपना देखना चाहते हो देख सकते हो जो भी आप चाहते हो आपको हिंदुस्तान में मिल जाएगा बाईयों और बेहनों इन दो देशों के बीच में लड़ाई है नरेंद्र मौदी जी की विचारधारा कहती है कि देश को बाटना है और पूरा का पूरा फाइदा चुने हुए लोगों को देना है हमारी विचारधारा कहती है कि देश सबका है और देश की जनता जो अपना खून और पसीना देती है उसका फाइदा दो तीन उद्योग पतियों को नहीं मिलना चाहिए उसका फाइदा हिंदुस्तान के किसान को मजदूर को गरीब को बेरोजगार विवाओ को मिलना चाहिए ये फरक है और आपने आप चाहिए आप आज चले जाहिए और किसी भी छोटे दुकांदार से किसी भी मजदूर से किसी भी स्मॉलर मीडियम बिसनस वाले से किसी भी किसान से पूछ लीजीए क्या यूपिए के समय और आजके समय में क्या फरक है यूपिए के समय में सत्तर हजार करौर रुपए यूपिए की सरकार ने हंदुस्तान के किसानों को दिया बिना पूछे नरेंद्र मोदी जी ने तीन काले कानून दिये मज़़ूरों के लिए UPA सरकार ने एक एतिहासिक कानून मनरेगा दिया नरेंद्र मोदी जी ने पार्लिमेंट में कहा कि मनरेगा गरीबों पर अपमान है और फिर आज आज उनको नरेगा देना पड़ रहा है क्योंकि अगर आज UPA का नरेगा नहीं होता हिंदुस्तान में आग लग जाती जमीन अधिकरन बिल हम लाए लाकों करोर रुपे लाकों करोर रुपे हमने गरीब जनता को कॉम्पंसेश में देला लाकों करोर रुपे अरब पती बना दिये पहले बिना पूचे किसान की जमीन चीन ली जाती थी हुझारों एकर बिना पूचे एक मिनट में चीन लिया जाता था हमने का यह गल्ट है हम कानून लाए नरेंद्र मौदी जी ने पहला काम उस कानून को रद करने की कोशिश की, उनका पहला काप था यूपिया के समय आर्थिक प्रगती थी हम करोणों लोगों को हमने गरीबी से निकाला जितने लोगों को हमने 27 करोड़ लोगों को गरीबी से निकाला दस साल में 27 करोड़ लोग बोजन कादिकार मन्रेगा कर्जा माफी इन उजारों से हमने 27 करोड़ लोगों को 10 साल में गरीबी से निकाला बाई और बेनों पिछले आठ साल में नरेंद्र मोदी ने 23 करोड़ लोगों को वापिस गरीबी में डाल दिया है तो जो हमने काम किया 10 साल में उन्होंने 8 साल में खतम कर दिया और पिर जाके भाशन देते हैं प्रगति की बात करते हैं न्यू इंडिया की बात करते हैं मेक इंडिया की बात करते हैं कहते हैं कि हिंदुस्तान बदल गया हिंदुस्तान को नरेंद्र मोदी जी पीछे ले जा रहे हैं हिंदुस्तान में नरेंद्र मोदी जी नफरत फिला रहे हैं डर फैला रहे हैं और इससे देश का नुकसान होगा देश का फाइदा हो ही नहीं सकता फाइदा देश के दुष्वनों को होगा फाइदा चाइना को होगा फाइदा पाकिस्तान को होगा मगर हिंदुस्तान को नहीं होगा हिंदुस्तान में जितनी भी नफरत फैलेगी जितना करोध फैलेगा जितना डर फैलेगा उतना हिंदुस्तान कमजोर होगा और पिछले आठ सालों में नरेंद्र मोदी जी ने हिंदुस्तान को कमजोर करने का काम किया है जो हमारी आर्थिक शक्ती थी उसको खतम किया बेरोजगारी, 40 साल से सबसे ज़्यादा बेरोजगारी आज हिंदुस्तान में वो नरेंद्र मोदी जी की देन है मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, क्या महंगाई से, बेरोजगारी से, नफरत से देश मजबूत होता है क्या, कौन सी दुनिया में नफरत, बेरोजगारी, महंगाई से देश मजबूत होता है, देश कमजोर होता है, और नरेंद्र मोधीची और बीजेपी देश को कमजोर कर करने का काम कर रहे हैं। कॉंग्रेस पार्टी देश को जोड़ती है। हम नफ्रत मिटाते हैं, हटाते हैं। और जब नफ्रत मिटती है, खतम होती है, जब डर कम होता है, तो अब हिंदुस्तान तेजी से आगे बढ़ता है। हमने यह करके दिखाया है, सालों करके दिखाया ह तो यह मैं आपको कहना चाहता था, कॉंग्रेस कार्य करता हूं को मैं धन्यवाद करना चाहता हूं, आप हमारी विचार धारा के लिए लड़ते हो, आप हिंदुस्तान के लिए लड़ते हो, आप संविधान के लिए लड़ते हो, आप अपना कून, अपना पसीना इस देश को देते हो मैं आपको आपको दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं और आपको कहना चाहता हूं कि कॉंग्रेस पार्टी का कार्य करता कि देश को बचा सकता है कॉंग्रेस पार्टी की विचार धारा देश को प्रगती के पत्पिल आ सकती है हमारे लिए सरकार ने जैसे मैंने कहा रास्ते बंद कर दिये पार्लमेंट का रास्ता बंद कर दिया सांसद में कॉंग्रेस पार्टी अविपक्ष के लोग भाशन करी नहीं सकते हमारा माई कॉफ हो जाता है और किसी भी मुद्धे पर हम चाइना के आकरमन पर बात करना चाहते हैं नहीं कर सकते बेरोजगारी के बात करना चाहते हैं नहीं कर सकते महंगाई पर बात करना चाहते हैं नहीं कर सकते वो रास्ता बंदे जो हमारे institutions हैं चाहे वो media हो चाहे वो election commission हो, judiciary हो मैंने का उन पर आक्रमन है, उन पर दवाव है तो हमारे ले सब के सब रास्ते बंदे एक ही रास्ता बचा है और वो रास्ता हमें सबसे अच्छा लगता है जनता के बीच में जाकर सीधा जनता के बीच में जाकर जनता को जो देश की सच्चाई है वो बताना और जो जनता के दिल में है उसको गहराई से सुनना और समझना इसलिए Congress Party भारत चोड़ो यात्रा शुरू कर रही है आप सब दूर दूर से आए इसके लिए मैं आपको दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ विचारधारा की लड़ाई है और Congress Party की विचारधारा और जो हमारे सब विपक्ष की पार्टियां है मिलकर BJP और RSS की विचारधारा को हराएंगे बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जेहन झाल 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 झाल